नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का बेबीज वर्ल इंडिया में और आज का ये वीडियो अगेन एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और इस वीडियो को बनाने के लिए काफी टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी लेकिन अगर आप बच्चों के ऊपर इस रेमेडी को ट्राइ करें तो मैं सजस्ट करूंगी कि पहले एक पैच टेस्ट करिये यानि की थोड़ा सा पहले हाथ के उपर या फिर पैर के उपर लगा के देखिए अगर बच्चे को किसी तरह के रैश्ट वगरा नहीं हो रहे हैं तो आप फिर इसे पूरे बॉड़ी पे या फिर फेस पे कंटुन्यू कर सकते हो आपको करना क्या है पीली वाली जो मस्टर्ड सीड आती है जिसे सर्सो कहते हैं वो लेना है मेक शौर काली वाली राई नहीं लेनी है पीली वाली जिसे हिंदी में सर्सो कहते हैं अच्छे से प्रावडर बना के रख लीजिए और हर रोज आपको एक चमच सर्सों का पावडर या दो चमच सर्सों का पावडर लेना है depending upon the area you are applying अगर सिर्फ फेस पे लगा रहे हो तो एक चमच से हो जाएगा अगर आप पूरे बॉड़ी पे इसे लगा रहे हो जैसे कि कुछ बच्चों के कंधे पे, पीठ में, पैरों पे, हाथ पे, सब जगा पे बाल होते तो 3-4 चमच आपको पावडर लेना पड़ेगा और इसमें थोड़ा सा सरसो का ही तेल डालना है आपको और इसे एक पेस्ट बना लेना है और उस पेस्ट से आपको सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है जहां पर भी बच्चे के अनवांटेड हैर है अपर लिप्स पे है या फिर जॉलाइन पे है या फिर बैक पे है हाथ पे ह जहां पर भी है circular motion में एक से दो मिनिट तक मसाज करना है इस remedy को आप हर रोज ट्राइ कर सकते हो या फिर alternate day भी ट्राइ कर सकते हो आप देखोगे कि धीरे धीरे आपके बच्चे की unwanted hair कम होने लगेगी और फिर धीरे धीरे बिल्कुल ही खतम हो जाएंगे सारे unwanted hair ट्राइ जरूर कीजेगा और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें अपने family और friends के साथ share करें और subscribe करें Babies World India को इसी तरह की और पर अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए Thank you so much for watching this video, see you all in another video, love you all, bye bye